देखें, अक्सर आदमी क्या करता है, वो क्या करेगा कि अगर देखेगा कि इस जमीन पे केस चल रहा है ना तो इसको बेच देते हैं। अब बेच दिया तो इसका मतलब ये लगता है उनको कि ये अगर हम बेच दिए, चलो हम पर केस किया था, हम तो वो पूरी प्रॉपर्टी को ही बेच दिए। खरीदने वाला भी इसमें क्या होता है कि खरीदने वाला जो है, है ना, खरीदने वाला वो सोचता है अरे इसमें ये तो सस्ता में मिल रहा है, अब केस चल रहा है तो ठीक है, हम तो दबंग आदमी है, मेरे से कौन संपत्ति ले सकता है, ये तो सस्ता में मिल रहा है, ये तो घाटे का सौदा नहीं है, ले लेते हैं। और खरीदने वाला खरीद लेता है। लेकिन क्या होगा अगर केस चलने के दौरान अगर कोई भी जमीन बेच देता है तो कुछ ना उसका तो रिजल्ट होता होगा, बाद में क्या होगा उसको आज समझेंगे। ऐसा ही एक मामला है और देखें यहाँ पे विनोद सहनी जी जो है और कुमुद और कुमुद सिन्हा के बीच का मामला है। संपत्ति किसका हो सकता है? संपत्ति का टाइटल अगर सूट विवाद चल रहा है कोर्ट में, है ना, टाइटल सूट अगर विवाद चल रहा है तो ये जो संपत्ति देख रहे हैं ये किसका होगा, है ना? तो संपत्ति उसी का होगा जिसके पास संपत्ति का दस्तावेज है। अब आप कहेंगे दस्तावेज दोनों के पास है, तो देखें एक के पास ऐसा हो सकता है कि ये फर्जी तरीके से दस्तावेज बना लिया, मतलब उनके पास कोई कागज था नहीं और वो क्या किए, कागज को तैयार कर लिए, ठीक है। अब इस संपत्ति का जो असली मालिक हैं ये कुमुद सिन्हा जी हैं। कुमुद सिन्हा जी के पास सभी दस्तावेज मौजूद हैं, इनका ये संपत्ति पहले से है, इनको है, पैतृक संपत्ति है, पूर्वज से ही चलता आया है संपत्ति। बीच में एक व्यक्ति जाली दस्तावेज बनाकर विनोद सहनी ने अपने नाम संपत्ति करवा लिया, अपने नाम मोटेशन करवा लिया, ठीक है। अब कोई जाली रजिस्ट्री को क्या करे, ऑनलाइन अप्लाई कर दे और फिर उसका मोटेशन करवा ले। ऐसा नहीं है कि वो कैंसिल नहीं होगा, बिल्कुल कैंसिल होगा, लेकिन थोड़ा देर के लिए अगर ये जो है एक तरह से बहुत पहले से एक फर्जी दस्तावेज इस तरीके से तैयार करे जिसको पहचानना थोड़ा मुश्किल होगा। अब तो नए नए नियम आ गए हैं और पोर्टल हो गए हैं, तो अभी वर्तमान में ये सब इतना संभव है नहीं कि कोई कर लेगा। अब डिजिटल का ज़माना है, अंगूठे का आ, के साथ साथ आपका जो पूरा फोटो है वो भी ऑनलाइन अपलोड हो जाता है, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। तो पहले ज़्यादातर जो है फर्जी रजिस्ट्री का एक तरह से जो काला खेल जो है वो कह सकते हैं पहले हुआ करता था।
तो अब ये जो है अपने नाम तो करा लिया। आज विनोद सहनी और कुमुद सिन्हा के बीच में जब केस हो गया, कोर्ट में विवाद चल रहा है, तो क्या सोचता है विनोद सहनी कि अरे ठीक है जो है अब इसको हटा देते हैं, लड़ते रहे किससे किससे लड़ना। लोगों का ऐसा मानसिकता होता है कि जब वो उनको लगता है ये तो मेरे हाथ से जाना ही है, मेरा संपत्ति थोड़ी है। विनोद सहनी ये कैसे प्रूफ करेगा कि ये संपत्ति उनको कैसे प्राप्त हुआ? कुमुद सिन्हा के द्वारा रजिस्ट्री किया गया, रजिस्ट्री किया गया तो उस पर अंगूठे का निशान है, उसका भी मिलान किया जाएगा। तो उसका जो एक तरह जो क्या प्रूफ दिया गया, किस तरह से सिग्नेचर किया गया, कौन गवाह किया गया, कौन गवाह है, तो बहुत तरह की चीजें होती है। अब ये विनोद सहनी जो है इसको क्या करता है, बेच देता है, इसको बेच देता है, ठीक है। अब कहेंगे कि ऐसा कोई केस चलने के दौरान अगर कोई बेचता है तो कोई कानून है क्या? बिल्कुल इसका जो है देखें, ऐसे में ट्रांसफर प्रॉपर्टी एक्ट है, है ना, उसका धारा बावन हमको रोकता है, कहता है कि अगर कोई भी कोर्ट में केस चल रहा है ना तो आप संपत्ति को बेच नहीं सकते हैं, मतलब उस पे जो है एक तरह से उसको बेच नहीं सकते हैं, ये धारा बावन कहता है कि जब भी आपका मुकदमा चल रहा है वैसी परिस्थिति में कोई भी उस विवादित जो जमीन है उसको ना बेचे, अगर किसी प्रकार का मुकदमा चल रहा है तो। ये मेरा ट्रांसफर प्रॉपर्टी एक्ट का धारा बावन कहता है। लेकिन लोगों की मानसिकता ये नहीं होती, उनको लगता है कि अब तो ये जो कुमुद सिन्हा ठीक है मेरे ऊपर केस किया है, हम वैसे व्यक्ति के पास बेच देते हैं सस्ते में, लड़ो किससे लड़ना, दबंग आदमी है, ठीक है। तो यहां पे अगर जो बेच दिया संपत्ति को, उसको जो है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का जो है भी केस फाइल उस पर हो सकता है और उसमें उसको सजा भी हो सकता है। इसलिए कि आपको जब बेचने का वो एक तरह से अधिकार नहीं था तो आप कैसे बेच सकते हैं गलत तरीके से, जानबूझ कर जो है, जबकि पहले से उस पर विवाद चला हुआ है और आप जान भी रहे हैं कि ये हमारी संपत्ति नहीं है। तो ये अगर मान लेते हैं उसके पीछे कोई व्यक्ति अगर लग जाए तो उसको सजा भी दिलवा सकता है। तो इसलिए ये गलती कभी नहीं करें। अगर आपका केस चल रहा है तो उस तरह के संपत्ति को नहीं बेचें, ज़्यादातर यही प्रयास रखें। हाँ, लेकिन आपके मन में सवाल आएगा कि क्या बेच तो वो बिक्री नहीं होगा, तो बिल्कुल नहीं है ऐसा बात। आप, आपका अगर केस भी चल रहा है लेकिन सरकार का और जो है इस पे बेहतर कदम जो है वो होने जा रहा है, लेकिन अभी फिलहाल अगर वर्तमान जो सिचुएशन अगर उसकी बात करें कि अगर आपका केस चल रहा है प्रॉपर्टी पे तो उसका बिक्री हो जाएगा, है ना, बिक्री हो जाता है।
ये अगर देखें बहुत राज्यों में जो उतना सिस्टम है उतना स्ट्रांग नहीं है, लेकिन अभी जस्ट जो है वो पोर्टल लॉन्च होने वाला है कि जिस भी प्रॉपर्टी पर केस चलेगा वो रजिस्ट्रार को पता चल जाएगा। सर्च करने के बाद उसका प्लॉट नंबर, उसका जो प्लॉट का पूरा लोकेशन है, खाता संख्या है, उससे क्या होगा कि ये पता चल जाएगा कि ये प्लॉट पर किसी भी तरह का कोई विवाद तो नहीं है। तो ये आने वाले समय में एक बेहतर कदम होगा, ताकि अगर केस चल रहा है तो उसका खरीद बिक्री होगा नहीं। अगर हो जाता है तो इसमें एक तो विनोद सहनी से कुमुद सिन्हा को विवाद हुआ और दूसरा विवाद जो है वो जो खरीदा है उससे भी हो सकता है। तो ये विवाद जो है आगे ना बढ़े, और ऐसे बहुत सारे मामले हैं, ये विवाद आगे नहीं बढ़े इसलिए ये कदम जो है अभी लिया जा रहा है, आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगा। तो अब यहाँ पे है कि आखिर सुप्रीम कोर्ट का इस पर क्या कहना है। देखें, सुप्रीम कोर्ट के कई जजमेंट जो हुए हैं उसमें उनका साफ साफ ये कहना है कि अगर मान लेते हैं ठीक है, कोई भी व्यक्ति जो है वो बेच देता है, बेचने वाला जो है मान लेते हैं विनोद सहनी ही है, विनोद सहनी है, या बेचने वाला जो है, है ना, बेचने वाला जो है वो कुमुद सिन्हा ही है, जो भी है। सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि जिसके पक्ष में फैसला होगा ना, है ना, और वही अगर उस संपत्ति को बेचा है तो जो स्थिति है वो वही बरकरार रहेगा। मतलब विनोद सहनी के पक्ष में अगर फैसला होता है और विनोद सहनी के द्वारा ये संपत्ति को बेचा गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कुमुद सिन्हा के पक्ष में फैसला होता है और ये संपत्ति को बेचा विनोद सहनी है तो इस रजिस्ट्री का मान्यता जो है वो खत्म हो जाएगा, ये मान्य नहीं होगा, मान्य नहीं होगा, इसका मान्यता ही खत्म हो जाएगा। ऐसा सुप्रीम कोर्ट के कई ऐसे जजमेंट हैं उसमें कहना है। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से समझ गए होंगे कि कोई भी पक्ष में मान लेते हैं आपका किसी प्रकार का विवाद चल रहा है, सिविल न्यायालय में आप केस किए हुए हैं, केस लड़ रहे हैं, तो उस बीच में अगर आपको लगता है कहीं ना कहीं, देखें कहीं ना कहीं आप अपने जगह पे सही है, जैसे आपको लगता है कि नहीं आप ही की संपत्ति है, अक्सर जब केस विवाद चलता है तो दो में से एक को ये फील हो जाता है एक समय में कि ये केस जो है वो हम हार जाएंगे, इसलिए कि हम यहाँ पे कमजोर हैं, वीक हैं। एक पक्ष को ऐसा फील होता है, लेकिन फिर भी वो खड़ा ये इसलिए उतरता है, उसको लगता है चलो देखते हैं क्या होता है, हाथ से तो ऐसे ही जाना है तो अभी हार क्यों मानना है।
तो ये वो लड़ाई को घींचते रहते हैं। तो इसीलिए अगर वो आपके अगेंस्ट वाले जो है उस संपत्ति को बेचते हैं और कोर्ट का अगर फैसला जो है आपके पक्ष में होता है तो इसको मान्य नहीं होगा, ये आपका होगा, ये आपका कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दे। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो।